नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि तेलमा CT टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है तेलमा CT टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और तेलमा CT टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि तेलमा CT टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में तेलमा CT टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है तेलमा CT टैबलेट का उप्योग ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए और शरीर में सूर्जन को कम करने के लिए किया जाता है लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़से लखवा लगने का दिल का दौरा पढ़ने का और किड़नी खराब होने की समस्याय होने का जोखिम अधिक हो जाता है शरीर में लिवर किड़नी और दिल से संबंधित बीमारिया होने की वज़ा से पैरो या शरीर के अन्य हिस्सों में सूझन हो सकती है। इसलिए सूझन को कम करने के लिए भी डॉक्तर तेलमा CT टैबलेट को लेने की सलाँ दे सकते हैं। तेलमा CT किडनी अच्छी तरह से काम नहीं करती है तेलमा CT टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है तेलमा CT टैबलेट के अंदर सौर्ट कमपोजिशन क्लोर्थेलिडोन और टेलमी साटन होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि टेलमा CT टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में टेलमा CT टैबलेट की वज़से कोई सीरियस साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में तेलमा CT टैबलेट की वजह से चक्कर आ सकते हैं, सिरधर्ध हो सकता है, कानों में कुछ बजने की आवाज आना और आखों में धुंदलापन हो सकता है, इसके अलावा तेलमा CT टैबलेट की वजह से नींद अधिक आना, पेट में बेच जैसे सोडियम, पोटैशियम और कैल्शियम का संतुलन बिगर सकता है। अगर आपको टेलमा सीटी टैबलेट को लेने के बाद शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी, चक्कर आना, मासपेशियों में एथन, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और मुँ में सुखापन होता है। तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। टेलमा सीटी टैबलेट की वज़े से शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा हो सकती है। शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा होने पर किड्नी की कार्यप्रणाली बिगर सकती है। इसके अलावा टेलमा सी CT टैबलेट को लेना रिक्मेंडेड नहीं होता है। असे एसे व्यक्तियों को डॉक्तर की सला के बिना टेलमा CT टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर तेलमा CT टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं। तेलमा CT टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको तेलमा CT टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना तेलमा CT टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं तेलमा CT टैबलेट को ले सकती है या नहीं. pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए तेलमा CT टैबलेट का सेवन करना recommended नहीं है. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को तेलमा CT टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को तेलमा CT टैबलेट को नहीं लेना चाहि वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका टेलमा सीटी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके